गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं आपको model paper सॉल्व करके दिखा रहा हूँ कि इन प्रश्नों को कैसे हल किया जाएगा। ठीक है, ये है राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा जो हज़ार दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए। अभी सभी राज्यों में परीक्षाएं जो हैं वो छः नवंबर को होने जा रही हैं। Nmms है, नेशनल मेंस कम मेरिट स्कॉलरशिप। और इस क्वेश्चन पेपर जो model paper वो तैयार किया है संतोष कुमार खरे सर और संजीव बंसल सर ने। ठीक है, तो मैं मैट के दो वीडियोस बना चुका हूँ बच्चों। अब मैं सोचा आज विज्ञान, अब मैट आप पढ़ते पढ़ते फिर थोड़ी बोरियत भी आ जाती है, तो आज मैं सोचा विज्ञान के प्रश्नों को भी बीच में बता दूं। ठीक है, तो अब मैं विज्ञान के प्रश्न आज हम लोग उसके उत्तर जानेंगे। ठीक है, अगर आपने मेरे पुराने मॉडल पेपर्स नहीं देखे हैं और पिछले दो वर्षों के मैंने पेपर भी सॉल्व करके अपने चैनल पर डाले हुए हैं, तो आप उसको भी जाके देख लीजिएगा। और उसमें कोई भी क्वेश्चन होता है बच्चों तो मैं उसके अलावा उसके जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस बन सकते हैं मैं उसको भी समझाता हूँ। तो एक कॉपी ले लीजिएगा, उसको नोट डाउन करते चले जाइएगा। ठीक है, अलग अलग कॉपी बनाइएगा आप, मैट की अलग, गणित की अलग और विज्ञान और सामाजिक अध्ययन की अलग। ठीक है बच्चों, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 91, यहाँ से सेट आपका स्टार्ट हो रहा है। पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, किसानों का मित्र किसे कहते हैं। अब जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं वो परेशान, देखिए अब कई चीज़ें हमें हिंदी में उपलब्ध होती है, इंग्लिश नहीं हो पाती है तो प्रॉब्लम आती है। ऐसे में जहाँ जहाँ जरूरत पड़ेगी इंग्लिश के टर्म्स भी यूज करूँगा। तो यहाँ देखिए किसानों का मित्र, अब ध्यान दीजिएगा भाई, कुत्ते तो पाले जाते हैं, ठीक है, हेल्प करते हैं, लेकिन सबसे इसमें ऑप्शन हमें देखना है कौन अच्छा हेल्प करता है। नेवला, बैल, बैल भी मदद करता है भाई, खेत जोतता है, और केचुआ। ठीक है, तो अगर हम ध्यान दें कि किसान का क्या काम है, खेती करना, तो खेती में कौन, मतलब कि जो उपजाऊ मिट्टी को बनाता है वो किताबों में भी हमें हमारा लिखा हुआ है कि जो अर्थवाम है, केचुआ है, वो हमारा मित्र होता है। तो 91 का आंसर क्या होगा, 4। आपको उसमें ऑप्शन में हमेशा एकदम स्पष्ट जो क्लियर ऑप्शन है बुक के हिसाब से है उसको सोचना चाहिए। मित्र तो देखिए बैल भी है, कुत्ता भी है, लेकिन जो किताबों में जिक्र किया गया है वो केचुए का जिक्र है, क्योंकि वो मिट्टी को उपजाऊ बनाता है। नंबर 2 है, रेफ्रिजरेटर तथा एयर कंडीशन के बढ़ते प्रयोग से वायुमंडल में किस गैस की वृद्धि के कारण ओजोन परत का निरंतर क्षरण हो रहा है। तो जो ओजोन है, O3 है आपका, किस वजह से वो लगातार घटते जा रही है, उसका नुकसान हो रहा है, वो है आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ठीक है, तो कई तरह के इसमें यौगिक मिले रहते हैं, इसलिए इसका एक ग्रुप बना दिया गया है क्लोरोफ्लोरोकार्बन का। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 93 है, पाई के मान की खोज किसने की थी। जो पाई का मान आपको पता है ना, बाईस बटे सात होता है, थ्री पॉइंट वन फोर, तो इसकी खोज की थी हमारे भारतीय वैज्ञानिक आर्यभट्ट जी ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 94, दूरबीन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी। देखिए दूरबीन का हमारे पाठ में भी दिया हुआ है जो क्लास सेवन्थ एट्थ की है, तो इसमें आपका गैलीलियो ने दूरबीन की खोज की थी। वैसे ही बच्चों देखिए इसरो जो हमारा इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, इसरो है, जो कि रॉकेट उपग्रह आदि जो है वो आकाश में छोड़ता है, स्पेस में छोड़ता है, की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसरो की स्थापना बच्चों हुई थी 1969 में। ठीक है, ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी भी राज्य में आ सकते हैं, तो आप इसको एक कॉपी लेकर नोट डाउन करते चले जाइएगा। 96 है, डॉक्टर वर्गीस कुरियन का संबंध किस क्रांति से है? तो वर्गीस कुरियन देखिए श्वेत क्रांति से, दूध के उत्पादन से है। ठीक है, मिल्क के उत्पादन में इन्होंने महत्वपूर्ण योगदान निभाया, जिसकी वजह से आज हमारे देश में दूध की कमी नहीं होती है। और क्वेश्चन नंबर 97 है आपका, पृथ्वी, अग्नि और त्रिशूल आदि किसके नाम है? तो ये सभी जो है अलग अलग तरह की मिसाइल्स हैं बच्चों। ठीक है, जो दागी जाती हैं अटैक करने के लिए, दुश्मन पे आक्रमण करने के लिए मिसाइल्स हैं। क्वेश्चन नंबर 98 है आपके सामने, भारतीय डाक विभाग ने ई पोस्ट डाक सेवा किस वर्ष आरंभ की? तो इन्होंने आरंभ की थी 2001 में। बच्चों आप एक काम कर सकते हैं, मेरा आंसर बताने के पहले एक बार आप वीडियो पॉज कर लीजिएगा, फिर ऑप्शंस देख के सोचिएगा कि क्या आपके ऑप्शन सही हैं, नहीं आए तब उसको आप अलग से नोट डाउन कर लीजिएगा, जो ईजी लगे उनको छोड़ दीजिएगा। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 99 है आपके सामने, शिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए आईसीटी योजना का आरंभ किस वर्ष में हुआ? तो ये 2004 में हुआ था। और आईसीटी का फुल, फुल फॉर्म है बच्चों इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। ठीक है, जिसमें हम मोबाइल और ये सब का यूज करके पढ़ाते हैं बच्चों को, आप भी पढ़ रहे हैं इसी के जरिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 100 है, भारत के प्रथम शैक्षणिक उपग्रह का नाम बताइए। तो देखिए जब भी शिक्षण की बात आए, एजुकेशन की बात आए, ठीक है, तो उसी से हमें देखना है, तो एडुसेट। ठीक है, एडुसेट, एडु से ई डी यू, एडु से आपका एजुकेशन होता है और सेट से आपका सैटेलाइट होता है, एजुकेशनल सैटेलाइट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 111 है आपका, भारत के प्रथम शैक्षणिक उपग्रह एडुसेट को किस प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित किया गया था, मतलब किससे उसको छोड़ा गया था? तो G S L V F one के द्वारा इसको छोड़ा गया था, geo stationary launch vehicle F one. ठीक है बच्चों, फुल फॉर्म भी इसलिए मैं बता देता हूँ कि थोड़ा सा आप सोचिए ये आखिर है क्या। क्वेश्चन नंबर 102 है आपके सामने, प्रथम भारतीय महिला अंतरिक्ष यात्री का नाम बताइए। तो कल्पना चावला है थी ये। और इसके बाद देखिए कंफ्यूज करने के लिए अल्पना चावला भी दिया होता है, आपको नाम क्लियर होना चाहिए, कल्पना चावला। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 103, भारत के प्रथम चालक रहित विमान का नाम बताइए। तो प्रथम विमान जो हमारा था लक्ष्य था। और 104 है, बालको, हिंडाल्को, नालको का संबंध किससे है? ठीक है, ये देखिए जो ये कंपनियों का नाम है, यहाँ पर ये कंपनी इनका उत्पादन करती हैं, तो इसमें है आपका अल्युमिनियम उद्योग, जो कि हिंडाल्को आपका देखिए प्राइवेट कंपनी है, नालको और बालको जो है वो सरकारी हमारी कंपनियां हैं। और क्वेश्चन नंबर 105 है, भारत की सुपरसोनिक मिसाइल का नाम बताइए। तो जो अपने भारत देश की सुपरसोनिक मिसाइल है उसका नाम है ब्रह्मोस। ठीक है, 106 है, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? तो परमाणु बम का आविष्कार ऑटो हॉर्न ने किया था। नीली क्रांति का संबंध किससे है? 107, अपने आप से पहले आंसर देखिएगा फिर मेरा सुनिएगा। मत्स्य उत्पादन, मछली के उत्पादन से नीली क्रांति का संबंध है। क्वेश्चन नंबर 108 है, अंतरिक्ष में पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति का नाम बताइए। ठीक है, तो प्रथम व्यक्ति जो थे वो यूरी गागरिन थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 109, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज बच्चों जेम्स चैडविक ने की थी। न्यूट्रॉन आपको पता है हमारा एटम होता है, ठीक है, तो उसके बीच में जो रहता है वो न्यूक्लियस होता है, उसी को हम न्यूक्लियस के अंदर आपका न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रहते हैं। तो न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की थी। 110 है आपका, मानव निर्मित रेशा नहीं है, तो इसमें रेशम नहीं है, बाकी सब हैं बनाए जाते हैं मानव द्वारा। ठीक है, और देखिए 111, कार एवं ट्रक की खिड़कियों में किस प्रकार की प्लास्टिक का प्रयोग होता है? तो इसमें एक्रिलिक का बच्चों प्रयोग होता है। 112 है, डायनामो की खोज किसने की थी? तो ये माइकल फराडे ने की थी। 113 आपका, प्लास्टिक रासायनिक रूप में है, तो ये असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कार्बन है, अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को से ये प्लास्टिक उसी केमिकल फॉर्म में रहता है। ठीक है, 114 है आपका, एक विशिष्ट प्लास्टिक जिस पर तेल तथा जल नहीं चिपकता उसका नाम बताइए। तो आप जानते हैं कि वो टेफ्लॉन है। कई बार उल्टा सवाल भी आता है कि जो नॉन स्टिक बर्तन होते हैं जिसमें कुछ चिपकता नहीं उसमें किसका लेप चढ़ा रहता है, तो टेफ्लॉन का चढ़ा रहता है। इस तरह से भी सवाल बन के आते हैं। 115 है, रस्सी, रेसे, मजबूत पाइप बनाने में प्लास्टिक प्रयोग किया जाता है, तो ये किया, किया जाता है आपका पॉलीप्रोपिलीन। ठीक है, पॉलीप्रोपिलीन का इस्तेमाल किया जाता है। 116 है आपका, पैकिंग संचायक सेल के केस बनाने में प्लास्टिक प्रयोग किया जाता है, तो स्टाइरॉन का इस्तेमाल किया जाता है। थर्माकोल का दूसरा नाम क्या है? तो थर्माकोल देखिए सभी जगह मिलते हैं, हम लोग क्राफ्ट वगैरह भी बनाते हैं, तो इसका इस्तेमाल, इसका जो दूसरा नाम है वो स्टाइरॉन ही है, जो अभी हमने ऊपर देखा था। कोई भी पैकिंग आती है आप देखते हैं ना, उसमें आप कुछ भी मंगाइए, टीवी, फ्रिज, कुछ भी मंगाइए तो उसमें पैकिंग होती है, तो वो स्टाइरॉन है बच्चों। ठीक है, अब आइए क्वेश्चन नंबर 118 देखें, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 118। इसमें है आपका, धूप के चश्मे को अस्थाई से, से नीला बनाने के लिए कांच में मिलाया जाता है, तो इसमें मिलाया जाता है बच्चों कोबाल्ट ऑक्साइड। ये सब सब देखिए किताबों के ही सवाल हैं, बस आपको यहाँ पे एक एमसीक्यू फॉर्म में आपके प्रैक्टिस के लिए दे दिया गया है। ठीक है, 119 है, पके हुए मिट्टी के बर्तनों को कहते हैं, तो भाई पके हुए मिट्टी के बर्तनों को क्या कहते हैं? मृतिका। ठीक है, टेफ्लॉन किसका बहुलक है? बहुलक यानी कि पॉलीमर है। ठीक है, तो टेफ्लॉन जो है आपका टेट्रा टेट्राफ्लोरोइथिलीन। ठीक है, पौधे के किस भाग से जूट के रेशे प्राप्त किए जाते हैं? तो ये बीज से प्राप्त किए जाते हैं।
बच्चों ये है तने से, गलती से टिक लग गया यहाँ। पौधे के किस भाग से जूट के रेशे प्राप्त किए जाते हैं? तो ये तने से किए जाते हैं। अब देखिए 122 क्वेश्चन आपका, रेशम के रेशे कहाँ से प्राप्त किए जाते हैं? तो रेशम के रेशे कोकून से आपको पता है, सिल्कवार्म जिसको कहते हैं, इसका पेड़ पे, मलबरी के पेड़ पे चढ़ाकर इनका पालन किया जाता है। ठीक है, अब देखिए 123, रेशम कीट किन पेड़ों पर नहीं पाले जाते हैं? ठीक है, तो कई पेड़ों पे पाले जाते हैं। ठीक है, तो ये सवाल पूछ रहा है कि किस पे नहीं पाले जाते हैं, तो आम पे देखिए नहीं पाले जाते हैं। बाकी भी आप याद कर लीजिएगा कि सहतूत, अरंडी और ओक पे ये पाले जाते हैं, क्योंकि हर एक पेड़ देखिए हर एक जगह नहीं होता है, जिस जलवायु में होता है वहाँ पे ये पाले जाते हैं। 124 है, रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीटों के पालन का विज्ञान क्या कहलाता है? देखिए उसी से आगे ढेर सारे प्रश्न, उसको आप सेरीकल्चर कहते हैं। ठीक है, कठोर जल के साथ झाग देने वाला रासायनिक पदार्थ क्या है? तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि इसको अपमार्जक कहते हैं या डिटर्जेंट कहते हैं। साबुन से ये हम कठोर जल से झाग उत्पन्न नहीं कर सकते हैं बच्चों। जो डिटर्जेंट है, अपमार्जक है, उसमें अलग केमिकल मिला रहता है जो कि उसमें झाग पैदा करता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ से आपका अब हो गया सामाजिक अध्ययन, सोशल विज्ञान, इसको मैं आपको नेक्स्ट Video में बच्चों बताऊंगा। और thank you, thank you very much.